हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों तो दोस्तों आज मैं नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी मेदिनीनगर के B A B S C B com honours वाले विद्यार्थी जिनका सेमेस्टर टू सेशन 2022 से 26 के होंगे, उनके लिए पेपर जो यहाँ पर देख रहे हैं सी सी फाइव का एम सी क्वेश्चन लेकर आया हूँ। इससे संबंधित पूछे जाने वाले प्रश्नों को मैं आपको विस्तारित रूप से बताने वाला हूं, इसीलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तथा दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं देखते हैं कि आपका जो सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है, अर्थात आपका जो क्वेश्चन यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ आपको फाइनल एग्जाम में आएंगे, इसीलिए इसे ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। तो चलिए किस तरह से आपका क्वेश्चन रहेगा और उस क्वेश्चन को आप कैसे ट्रिक के माध्यम से अर्थात कैसे कम समय में बना सकते हैं, ये सब हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। आज हम आप लोग को UG semester 2 का सी सी फाइव का mathematical and computation thinking and analysis से संबंधित महत्वपूर्ण very short answer type question बताने वाला हूं, जो आपको एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए, हमारा सबसे पहले पहला क्वेश्चन कह रहा है, एक डाटा सेट में मूल्यों के विस्तार को विस्ताप विस्थापन या फिर प्रतिस्थापन करने वाला विस्तार का माप क्या होता है। अर्थात यहाँ पर आपको माप कह रहा है, तो क्या माप होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, range. Range को हम लोग हिंदी में परिसर कहते हैं। रेंज को हम लोग क्या कहेंगे, हिंदी में परिसर कहते हैं। और परिसर निकालने के लिए मैक्सिमम प्रेक्षणों की संख्या माइनस मिनिमम प्रेक्षणों की संख्या, अर्थात अधिकतम में से हम न्यूनतम को घटाकर परिसर ज्ञात कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है, प्रतिष्ठान से प्रत्येक डाटा बिंदु की सामान्य दूरी किस सांख्यिकीय माप द्वारा दी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, standard deviation के द्वारा हम लोग इसकी माप की सांख्यिकी के रूप में बताते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, किसी घटना की संभावना होती है और उसका पूरक नहीं होने की की क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पूरक संभावना। अर्थात घटनाओं को आप प्रायिकता निकालने के लिए कहता है, तो प्रायिकता के लिए आप जानते होंगे कि P A plus P A dash equal to one होता है। आप यहाँ पर नहीं कह रहा है इसीलिए यहाँ पर हाँ हो जाएगा, तो इसीलिए पूरक संभावना हो जाएगा, क्योंकि प्रायिकता का मान जीरो और एक के बीच में होता है। प्रायिकता का अर्थ ही होती है संभावना को बताना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो संभावना में उन घटनाओं को क्या कहते हैं जो समय पर नहीं हो सकती? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समरूप घटनाएं कहते हैं जो समय पर नहीं होती। समरूप मतलब समान रूप के होता है। इसके बाद अगला कह रहा है अनुकूलन समस्याओं के संदर्भ में एलपीपी का क्या मतलब होता है? अर्थात आपको यहाँ पर एलपीपी के बारे में बताने बताने के लिए कह रहा है, अर्थात एलपीपी का पूरा नाम क्या होता है। दोस्तों जो आप ये क्वेश्चन अगर सी सी फाइव का देख रहे हैं, यह आपका मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है जो बीएससी में पूछा जाता है, उससे संबंधित आपका क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, linear programming problem, जिसको हम लोग हिंदी में समस्या कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा गणितीय शब्द लीनियर प्रोग्रामिंग समस्या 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 में सीमाएं तथा प्रतिबंधों को की ओर संदर्भित होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रतिबंध। इसके बाद नेक्स्ट है लीनियर प्रोग्रामिंग समस्याओं, जिसको हम शॉर्ट में एलपीपी को हल करने के लिए किस ग्राफीय मेथड का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, geometry method, अर्थात ज्योमेट्री समाधान की सहायता से हम करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है संभावना में किस घटना की संभावना है यदि एक और घटना पहले हो चुकी हो? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शर्ता अनुसार, अर्थात सत्र शर्त के अनुसार ही संभावनाओं घटनाओं की संभावनाओं को बता सकते हैं, क्योंकि प्रायिकता का अर्थ ही होता है, अर्थात प्रायिकता बराबर होता है घटित परिणामों की संख्या बटा कुल परिणामों की संख्या। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक अनुमान स्थिति में सभी संभावित परिणामों की संभावनाओं को का योग क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मार्जिनल संभावना होती है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, विस्तार का कौन सा माप वेरिएंस के वर्गमूल के रूप में परिभाषित करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, standard standard deviation से हम लोग इसको रूट निकाला जाता है, अर्थात एस डी इक्वल टू होता है रूट डी, अर्थात जो आपका वैल्यू दिया हुआ रहता है उसको वर्गमूल निकाल के हम उसको विस्तारित करते हैं, माप बताते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम्प्यूटेशनल थिंकिंग क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आपका बी आंसर हो जाएगा, क्योंकि कंप्यूटर का उपयोग इसके समस्या का समाधान करने का एक दृष्टिकोण है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम्प्यूटेशनल थिंकिंग में समस्या विघटन का मतलब क्या होता है? तो इसका right answer option number A हो जाएगा, एक जटिल समस्या का छोटे संभाव भाजनीय विभाग भागों में विभक्त करना होता है, क्योंकि समस्या विघटन का अर्थ ही होता है, विघटन का अर्थ विभाजित होता है, इसीलिए समस्याओं को विभाजित करने का काम करता है। अगला क्वेश्चन यहाँ का रहा, निम्नलिखित में से कौन सा कम्प्यूटेशनल थिंकिंग का एक कुंजीभूत तत्व है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो संक्षेपित संक्षेपक होगा। इसके बाद नेक्स्ट है, कंप्यूटेशनल थिंकिंग में ग्रीडी मेथड का क्या मतलब होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वर्तमान जानकारी के आधार पर निर्णय लेना भी भविष्य के लिए भविष्य की परेशानियों को ध्यान में रखा जाता है। इस तरह से आप बता सकते हैं, अर्थात वर्तमान जानकारियों के आधार पर निर्णय लेना बिना भविष्य के परिणामों को ध्यान में रखकर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, कम्युनिकेशनल थिंकिंग में विभाजन और विजय कैसे काम करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, कम्प्यूटेशनल थिंकिंग में प्सूडो कोड का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सामान्य भाषाओं में एल्गोरिथम बनाने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट है, कंप्यूटे कंप्यूटेशनल थिंकिंग में एल्गोरिथम को समझाने को समझाना क्यों आवश्यक होता है? तो इसका right answer option number C हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, कम्प्यूटेशनल थिंकिंग में संक्षेपण का क्या रोल होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुद्दे को आवश्यक वितरणों पर ध्यान केंद्रित करके जटिल समस्याओं को सरल बनाना।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कम्प्यूटेशनल थिंकिंग में फ्लोरो चार्ट का उद्देश्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक एल्गोरिथम के मददों कदमों को दृश्यीकृत करना और प्रतिष्ठित करना। इसके बाद नेक्स्ट है, एक फ्लोवर चार्ट की आवश्यक अवस्था और डिजाइन का क्या मतलब होता है? तो इसका right answer option number B हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर रहा है, कम्प्यूटेशनल थिंकिंग एंड एनालिसिस का प्रयोग प्रमुख अध्ययन ध्यान कहाँ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन कर रहा है, सांख्यिकीय डाटा सेट को संगठित और छांटने के लिए सामान्यतः कौन सा सॉफ्टवेयर प्रयुक्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Excel. Excel सही डाटा को देखा जाता है। इसके बाद है, निम्नलिखित में से कौन सा चार्ट डाटा संश्लेषण के लिए उल्लेखित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सांख्यिकीय डाटा के साथ काम किया जा रहा है तो एक्सेल उपयोगकर्ताओं को क्या गणना करने की सुविधा प्रदान करना करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सांख्यिकीय माप का। इसके बाद नेक्स्ट है, कौन सा चार्ट विभिन्न श्रेणियों में डाटा का वितरण प्रदर्शित करने के लिए उपयुक्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C pie chart. इसके बाद कह रहा है कौन सा सांख्यिकीय माप एक डाटा सेट में मध्य मूल्य का निर्धारण करने में सहायता होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C mid point. Mid point क्या है? तो मिड पॉइंट को हम लोग वर्ग अंतराल अर्थात वर्ग माप कहते हैं। उसको निकालने के लिए हम लोग अपरी सीमा माइनस निम्न सीमा करते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक्सेल में डाटा सेट की केंद्रीय प्रवृत्ति को प्रतिष्ठित करने के लिए क्या गणना की जाना किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B median. Median के माध्यम से ही हम लोग गणना कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा चार्ट दो चरणों के बीच संबंधों को दृष्टि दृष्टि में रखने के लिए उपयुक्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C scatter chart. अगला क्वेश्चन कह रहा है, एक्सेल में एक डाटा सेट में मूल्यों का विस्तार करने की गणना के लिए कौन सा फंक्शन प्रयुक्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वेरियस। अगला प्रत्येक भाग के योगदान को पूर्ण को दिखाने के लिए कौन सा चार्ट प्रभावी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, column chart. अगला क्वेश्चन कर रहा है, डाटा विश्लेषण में रेडार चार्ट का उद्देश्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बहु पर प्रकारी डाटा प्रस्तुत करना। इसके बाद नेक्स्ट है, कौन सी एक्सेल विशेषताओं का उपयोग डाटा को विशिष्ट मापदंडों पर फिल्टर और संगठित करने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, pivot table. इसके बाद नेक्स्ट है, कौन सा चार्ट प्रायिकता डेटा के फ्रीक्वेंसी विस्तार को वितरण को प्रदर्शित करने के लिए प्रयुक्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, bar chart. इसके बाद नेट नेक्स्ट है, डाटा विश्लेषण में मानक विचलन शब्द का प्रतिष्ठान की माप है, क्या माप है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डाटा फैलाव का माप।